तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास होने वाला है class 12th के बच्चों के लिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं या कह लीजिए सॉल्व करने वाले हैं आपका mid term का sample paper class 12th का hindi सब्जेक्ट का। जी हाँ बच्चों, hindi इलेक्टिव का या फिर hindi ऐच्छिक जिसको आप कहते हैं, इस विषय का। ठीक है, आ, मैं आपको बताना चाहूंगा कि ये जो sample paper होने वाला है ये आपका लेटेस्ट पैटर्न और लेटेस्ट सिलेबस दोनों के अकॉर्डिंग होने वाला है। जी हाँ बच्चों, इससे पहले भी मैंने sample paper के वीडियो आपको दे रखे हैं, जैसे पॉलिटिकल साइंस हो गया आपका, ठीक है, और हिस्ट्री हो गया आपका, जियोग्राफी हो गया। तो उन सब्जेक्ट का अगर आपने नहीं देखा है वीडियो तो जाकर के देख सकते हैं, उनका sample paper आपको चैनल पे देखने को मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी खोलेंगे वहां पर भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर एक कैच है, यानी कि एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि इन सब्जेक्ट्स का जो मैंने आपको sample paper दिया है बच्चों, वो आपका पुराना पैटर्न लिया है, क्योंकि सीबीएसई ने बोला है कि पुराना वाला पैटर्न ही चलेगा भाई, ठीक है। पुराना पैटर्न और लेटेस्ट सिलेबस, इन दोनों का कॉम्बिनेशन करके आपका इन सब्जेक्ट का sample paper बना के आपके लिए वीडियो बनाया है। लेकिन एक कैच ये है, मतलब ट्विस्ट ये है आज के इस वीडियो में कि ये जो hindi इलेक्टिव का जो मैं आपको sample paper करवाने वाला हूं इस वीडियो में, ये तो पहली नंबर बात लेटेस्ट सिलेबस के ऊपर होने वाला है, जो आपका 2022-23 का जो लेटेस्ट सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग होने वाला है। प्लस में जो आपका लेटेस्ट पैटर्न होगा आपका, यानी कि जो आपका पेपर का लेटेस्ट पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग होने वाला है, क्योंकि सीबीएसई की तरफ से पेपर का पैटर्न भी जारी किया गया था कि इस तरह का पैटर्न आएगा, तो मैंने उसी तरह के पैटर्न में आपके लिए ये sample paper डिजाइन किया है। मैं कहूंगा बच्चों बहुत ज्यादा मेहनत लगा है मेरे को, लिटरली बता रहा हूँ। मैं सुबह बैठा था आ, पेपर बनाने के लिए, ठीक है, लगभग पांच से छह घंटे की मेहनत है ये हमारी, ठीक है, इतना टाइम लगा इस पेपर को बनाने में। तो इतनी मेहनत को अगर आप अप्रिशिएट करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जितना ज्यादा आप वीडियो को लाइक करेंगे उतना ज्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस बनाने के लिए और मेहनत करने के लिए बच्चों। और अगर आप इन वीडियोस को जरूर मतलब पूरा देखते हैं तो आपका फायदा ये होगा कि आपको पेपर का जो पैटर्न है वो समझ में आएगा। प्लस में बहुत ज्यादा चांसेस है कि इसके अंदर से कई सारे क्वेश्चंस आपके जो पेपर होने वाले हैं mid term के पेपर उसके अंदर रिपीट हो जाए। तो वीडियोस को पूरा जरूर देखा कीजिए, ठीक है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, mid term का sample paper है 2022-23, hindi ऐच्छिक सब्जेक्ट है आपका, तीन घंटे का पेपर होगा और 80 नंबर का पेपर आएगा बच्चों, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए इसके सामान्य निर्देश देख लेते हैं।
जिसको इंग्लिश में आप जनरल इंस्ट्रक्शंस कहते हैं। तो इस पेपर के लिए बताया गया है कि ये जो आपका क्वेश्चन पेपर होगा hindi का, ये दो खंडों में यानी दो सेक्शंस में बटा हुआ होगा। सेक्शन आपका ए और बी, hindi में बोले तो खंड अ और ब, ठीक है। जो आपका खंड अ होगा यानी कि सेक्शन ए जो होगा, 48 वस्तु परक प्रश्न पूछे जाएंगे। अभी आपको समझ में आएगा जब मैं पेपर करवाऊंगा आपको, जिसमें से 40 प्रश्न के ही आपको उत्तर देने हैं, ठीक है। और खंड ब में बोल रहा है वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रश्नों में आंतरिक विकल्प दिए गए हैं, यानी कि जो आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे उसके अंदर आपको चॉइस भी देखने को मिलेगा कि अगर आपको मतलब वो अथवा वाला क्वेश्चन होता है ना कि ऊपर वाला नहीं आता है तो नीचे वाला कर लीजिए, नीचे वाला नहीं आता है तो ऊपर वाला कर लीजिए। तो इस टाइप के भी आपको क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। अभी हम पेपर करेंगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। तो ये था कुछ सामान्य निर्देश जो कि आपको पढ़ना चाहिए था। चलिए अब हम लोग अपने पेपर को शुरू करते हैं। हम लोग आ गए हैं खंड अ के अंदर, जिसके अंदर हमसे वस्तु परक प्रश्न जो है वो पूछे जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, पहले क्वेश्चन का अ में, यानी कि पहले क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट में ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि निम्नलिखित में से किसी एक गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उत्तर देना है। ये अपठित अपठित गद्यांश है आपका, ठीक है। बेसिकली अनसिंग पैसेज टाइप में होता है। तो ये अनसिंग पैसेज आपका एक तरह से दिया हुआ है, मनुष्य के जीवन में लक्ष्य का होना बहुत आवश्यक है, इस तरह से करके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पढ़ना चाहें तो पढ़ भी सकते हैं। मैं डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलूंगा, तो हमारा जो है सो कि वीडियो का लेंथ जो है ना वो कम रहेगा, ठीक है। देखिए हर आपका जो है सो कि हर साल के पेपर में कुछ नया आता है, तो जरूरी नहीं है जो मैं अभी ये वाला करा रहा हूँ वही सेम टू सेम आए वाला क्वेश्चन चेंज होता रहता है, ये वाला ध्यान रखिएगा। तो इसी पैसेज से ये क्वेश्चन निकला है कि युवक कहाँ जा रहा है, आज का युवक जो है वो कहाँ जा रहा है। तो आज का जो युवक है वो दिशाहीन है और लक्ष्य की ओर जो है सो कि जाना चाहिए उसको इस तरह से करके। दूसरा क्वेश्चन है कि किसी विद्यार्थी का लक्ष्य क्या होना चाहिए, कोई स्टूडेंट है उसका एम, उसका गोल क्या होना चाहिए। तो उसका एम या गोल कह लीजिए या लक्ष्य कह लीजिए, सबसे अधिक अंक पाना होना चाहिए। जैसे कि आप पॉलिटिकल का पेपर लिख रहे हैं, आपका 80 नंबर का पेपर है, तो आपका एम होना चाहिए कि भाई मेरे को कैसे भी करके 80 में से 80 लाना है, या फिर अगर 80 में से 80 ना ला सकूं तो 80 में से 70 तो लाना ही लाना है, ठीक है। तो एक स्टूडेंट का एम या लक्ष्य क्या होना चाहिए, सबसे अधिक अंक लाना या अंक पाना कह सकते हैं, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है तीसरा क्वेश्चन कि किसी महिला का लक्ष्य होना चाहिए आत्मनिर्भर बनना। जी हाँ बच्चों, ठीक है, आत्मनिर्भर बनेगा कोई महिला तो पुरुषों के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहेगी, जिससे कि उनको बहुत सारे काम करने में आसानी होगी, ठीक है। ये सारे जो क्वेश्चन है ये पैसेज में लिखे हुए हैं, मतलब पैसेज से उठाए गए हैं और जो आंसर है आपके पैसेज में लिखे हुए हैं, हिंट दे रखे हैं उनके, ठीक है। तो ये मत बोलिएगा सर कहाँ से ला रहे हो। आगे चलते हैं, चौथा जो क्वेश्चन है आपका, व्यक्ति अपना लक्ष्य कैसे निर्धारित करता है। तो अपनी क्षमता के अनुसार कोई भी व्यक्ति अपना जो लक्ष्य है वो निर्धारित करता है, ठीक है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है पांचवा क्वेश्चन कि छोटे लक्ष्य प्राप्त करने पर क्या होता है? तो छोटे लक्ष्य प्राप्त करने पर मनुष्य में आत्मविश्वास आ जाता है कि छोटे छोटे हम लोग जब अपने अचीवमेंट्स प्राप्त करते हैं ना, मतलब कुछ भी हो सकता है वो, ठीक है, तो आपके अंदर ना एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि हाँ चलो मैं और आगे बढ़ सकता हूँ, ठीक है। आगे चलते हैं। अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर छठा, पहले का छठा है कि किस आ, किसका जीवन सार्थक है। ये आपका पैसेज से सारा क्वेश्चन पूछा गया बेसिकली। तो जो परिस्थितियों को बदलने का साहस रखता है ना, उसी का जीवन सार्थक जीवन कहलाता है, ठीक है। तो ये इस तरह से आंसर आप लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बड़े लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए क्या करना चाहिए। तो छोटे छोटे लक्ष्य बनाने चाहिए। अगर कुछ आपको बड़ा अचीव करना है, लाइक आपको एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बनना है, तो पहले आप छोटे तबके से शुरू करेंगे। लाइक आपने आ, ये आपने वीडियो वगैरह भी देखी होगी इनकी, एमबीए चाय वाला, ठीक है, क्या है एमबीए चाय वाला की आपने वीडियोस देखी होगी। उन्होंने पहले क्या किया था, एक छोटी सी रेडी पटरी से शुरू किया था, एक छोटा सा दुकान लगाया था, देन धीरे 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 आज वो करोड़ों में कमाते हैं। तो वही यहाँ पर कह रहा है कि अगर आपको एक बड़ा लक्ष्य प्राप्त करना है तो आपको छोटे छोटे लक्ष्य बना करके चलने होंगे और उनको अचीव करना होगा, देन आप एक जो है सो कि बड़ा लक्ष्य प्राप्त कर सकते हैं। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। आठवां क्वेश्चन देखिए बच्चों, आठवां क्वेश्चन है कि लक्ष्य के बिना जीवन कैसा हो जाता है। तो अगर आपके पास कोई एम नहीं है, आपके पास कोई लक्ष्य नहीं है, तो आपका जो जीवन है वो दिशाहीन हो जाता है, या कह लीजिए व्यर्थ हो जाता है, बर्बाद हो जाता है जीवन। देखिए भाई, कोई भी मतलब कह लीजिए आप मानव जो है सो कि जीवन में आए हैं, यानी कि एज अ ह्यूमन आप इस धरती पे आए हैं, चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, कोई भी आप हो, ठीक है, एक लड़का हो एक लड़की, जो आप हमारी वीडियो देख रहे हैं, तो देखिए आदमी का ना या औरत का एक लक्ष्य होता है, ठीक है। अगर आप उस लक्ष्य पे काम करेंगे तभी आपका जीवन जो है ना वो कहेंगे दिशा में रहेगा। अगर आप लक्ष्य पे काम नहीं करेंगे तो आपका जीवन व्यर्थ है भाई। वैसे तो वैसा जीवन तो जानवरों का भी रहता है, खाना सोना खाना सोना, इस तरह से। तो आई होप कि आपको समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन है कि हमें कब तक स्वयं पर विश्वास रखना चाहिए। तो हमें लक्ष्य की प्राप्ति तक खुद पर भरोसा रखना चाहिए कि मैं ये चीज कर सकता हूं, ठीक है। आई होप कितना आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि असफल शब्द में प्रयुक्त उपसर्ग है, तो वो है अ, ठीक है। तो ये इस तरह से आप कर सकते हैं। इसी के अथवा में आपको यहाँ पर क्वेश्चन दे रखा है कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो ये नीचे वाला क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इसके अथवा में भी सेम वही उसी टाइप का क्वेश्चन दे रखा है, ठीक है। इसमें फिल्म इंडस्ट्री के बारे में बात कर रखा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं चार्ली चैपलिन करके 420, श्री 420, इस तरह से काफी सारी चीजें हैं। अगर आप इनको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं वीडियो को पॉज करके। मैं डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलूंगा ताकि वीडियो ज्यादा लंबा हमारा ना हो, ठीक है, हमारा टाइम बच सके। तो आप पढ़ना चाहे तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं बच्चों। काफी ये बड़ा पैराग्राफ है आपका ये, ठीक है।
और काफी सारी बातें आपको जानने को मिलेंगी इसके अंदर। तो चलिए इसके हम लोग जो है सो कि क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं कि क्वेश्चन आंसर्स किस तरह से पूछा है बच्चों। तो देखिए पहला क्वेश्चन पूछा है यहाँ पर कि चार्ली चैपलिन का युवा अवतार किसे कहा जाता है? तो वो राज कपूर जी को चार्ली चैपलिन का युवा अवतार कहा जाता है, ठीक है। अगला है हमारा चार्ली चैपलिन किसके ज्यादा नजदीक है? तो वो प्रेमचंद जी के ज्यादा नजदीक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि किस फिल्म से नायक पर हंसने की परंपरा की शुरुआत हुई? तो श्री 420 जो फिल्म थी ना, इससे पर जो नायक यानी हीरो है उस पर हंसने की परंपरा जो है शुरू हुई थी, ठीक है। आगे देखते हैं, अगला है चार्ली की अधिकांश फिल्में कैसी होती थी? तो मूक होती थी, यानी कि ज्यादातर एक तरह से म्यूट फिल्में होती है ना उस टाइप से, जिसके अंदर आवाज ज्यादा नहीं होता है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है कि भाषा का कम इस्तेमाल करने के कारण चार्ली की फिल्में कैसी होती थी? तो मानवीय होती थी आप कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी भारतीय फिल्म चार्ली का भारतीयकरण थी? तो आवारा जो फिल्म थी ना वो चार्ली का भारतीयकरण था, ठीक है, इंडियन तरीके से दिखाया गया था। अगला है क्वेश्चन कि चार्ली की नकल को भारतीय फिल्मों में लाने का श्रेय किसको जाता है? तो राज कपूर जी को जाता है, जाहिर सी बात है। अगला क्वेश्चन है कि फिल्मों में चार्ली की संकटों को देखकर, देखकर कैसा महसूस होता है? तो हम ही चार्ली हैं ऐसा महसूस होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि प्रस्तुत गद्यांश किसके विषय में है? तो चार्ली चैपलिन के विषय में है प्रस्तुत गद्यांश। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर कि बस्टर कीटन की तुलना किससे की गई है? तो वो की गई है कॉफका से, ठीक है। तो इस तरह से इन क्वेश्चन का आंसर आपको देना था। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा पहला ही है और क्वेश्चन नंबर पहले का सेकंड पार्ट में क्वेश्चंस पूछे गए हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर पहले का ब में बी पार्ट कह लीजिए, उसमें क्वेश्चन हमसे क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसी एक पद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए। अभी हम लोग गद्यांश की बात कर रहे थे, अब हम लोग पद्यांश के ऊपर आ गए हैं। ये अपठित पद्यांश है, ठीक है। तो आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ लीजिए, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलूंगा बच्चों, ठीक है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं। चलिए देखते हैं एक करके इनके क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि रवशेष सॉरी स्वशेष शब्द से क्या तात्पर्य है? तो वो है आपका उत्तर निस निस निस्तंभ वातावरण, ठीक है, निस्तंभ वातावरण करके, ठीक है, इस तरह से आप लिख सकते हैं। अगला है दूसरा क्वेश्चन कि कवि ने मोतियों से किसकी तुलना की है? तो पानी के झाग से मोतियों की तुलना की है कवि ने। अगला क्वेश्चन है हमारा कि भूघर शब्द का क्या अर्थ है? तो पहाड़ होता है इसका मतलब। नेक्स्ट क्वेश्चन कि पर्वतीय इलाकों में किस ऋतु में हमेशा वातावरण परिवर्तित होता है? तो वर्षा ऋतु में। अब यहाँ पर एक चीज मैं आपको बोलना चाहूंगा, आप बोल रहे होंगे सर डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर बताते चल रहे हो, तो देखो बच्चों इसमें कुछ समझाने लायक है नहीं, क्योंकि देखिए जो आपका पैसेज है या गद्यांश पद्यांश जो भी है उसके अंदर, उसके अंदर से क्वेश्चन बना रखा है और डायरेक्ट आंसर आपको लिखना है, तो कुछ समझाने लायक खास है नहीं। अभी आगे चलेंगे हम लोग किताब से जो रिलेटेड क्वेश्चन होंगे उसके अंदर मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। आगे चलते हैं, पांचवा क्वेश्चन कि गिरिवर के उर से उठ उठ कर पंक्ति में अलंकार बताना है आपको, तो पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, ये इस तरह से आप लिख सकते हैं। अगला है हमारा कि उपयुक्त पद्यांश में किस देव का उल्लेख हुआ है, तो इंद्रदेव का, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि मोती की लड़ियों की सुंदरता में कौन सा अलंकार है, तो उपमा अलंकार है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ताल को किसके समान बताया गया है, तो दर्पण के समान बताया गया है, ठीक है। अब हम लोग आगे हैं इसी के अथवा वाले क्वेश्चन में, यानी कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो इसका जो अथवा वाला क्वेश्चन है और वाला क्वेश्चन उसको आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो इसके अथवा में भी आपको एक अपठित गद्यांश देखने को मिलेगा, इसको आप पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलते हैं हम लोग। तो इसी के क्वेश्चन आंसर्स में पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि काव्यांश में किसकी समाधि की बात हो रही है, ठीक है, तो लक्ष्मी बाई जी की बात हो रही है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देखेंगे कि उसके फूल यहाँ संचित है, पंक्ति में फूल का क्या तात्पर्य है, तो रानी की जो अस्थियां है ना उसका यहाँ पर आप तात्पर्य लिख सकते हैं इस तरह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वीर का मान कब बढ़ जाता है, तो जब वह लड़ते हुए शहीद हो जाता है ना कोई आदमी, तो कोई वीर जो है ना वीर कहलाता है। लाइक हमारे जो सोल्जर्स है वो युद्ध में लड़ते लड़ते, जंग में लड़ते लड़ते अगर शहीद हो जाए तो वो शहीद कहलाते हैं। या फिर ऐसे भी कोई दुर्घटना घट जाए, आतंकवादी हमला हो जाए और वो शहीद हो जाए तो उनको शहीद ही कहलाता है। तो कहने का मतलब यह है लड़ते लड़ते, वो भी तो एक सोल्जर लड़ते रहते शहीद होता है तो उसको हम लोग शहीद कहते हैं। यहाँ पर वीर की बात कर रहा है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रानी से अधिक उसकी समाधि प्रिय क्यों है, क्योंकि उससे स्वतंत्रता की प्रेरणा प्रेरणा मिलती है, यानी कि फ्रीडम का इंस्पिरेशन मिलता है, ठीक है, इसीलिए उसकी समाधि ज्यादा पसंद की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सोने की भस्म किससे मूल्यवान होती है, तो सोने से मूल्यवान होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चमक उठी ज्वाला सी में कौन सा अलंकार है, तो उपमा अलंकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि निरीस निरीथ सॉरी निशीथ का अर्थ क्या है, तो वो है रात्रि। अगला क्वेश्चन है कि उपयुक्त पद्यांश में कौन सा रस है, तो वीर रस है, ठीक है। इसलिए मैंने आपको बोला कि स्टार्टिंग में पढ़ लीजिए, देन मैं क्वेश्चन आंसर डिस्कस करूंगा तो अच्छा समझ में आएगा आपको। तो आई होप कि इतना आपको समझ में आ गया होगा। हमारा पहला क्वेश्चन समाप्त हो गया बेसिकली, ठीक है। पहला क्वेश्चन जो आएगा आपका दस नंबर का आएगा, ध्यान रखिए। अगला हमारा दूसरा क्वेश्चन है, अभिव्यक्ति माध्यम से लिया गया है, ये पांच नंबर का क्वेश्चन है, इसमें आपको एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो दूसरे का पहले में क्या क्वेश्चन पूछा है कि भारत में पहला छापाखाना कब लगा, तो वो पंद्रह सौ छप्पन में लगा था। अगला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा उल्टा पिरामिड शैली का अंग नहीं है, तो देखिए इंट्रो भी अंग है, बॉडी भी, समापन भी, ये सब है, लेकिन जो आपका यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मध्य भाग, ये आपका उल्टा पिरामिड शैली का अंग नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि समाचार लेखन की सर्वश्रेष्ठ शैली कौन सी होती है? तो उल्टा पिरामिड शैली जो होती है ना, वो समाचार लेखन की सबसे अच्छी शैलियों में से एक मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि समाचार लेखन के लिए कितने ककार आवश्यक है? तो छह ककार जो है वो इंपॉर्टेंट माने जाते हैं समाचार कोई भी न्यूज को लिखने के लिए, जैसे क्या, कब, कौन, कैसे, कहाँ, इस तरह से होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा पांचवा क्वेश्चन कि इनमें से विशेष लेखन का कौन सा क्षेत्र नहीं है? तो समाचार जो है विशेष लेखन का क्षेत्र नहीं है बच्चों। I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा। अब हम लोग आ गए हैं अगले तीसरे क्वेश्चन में। तीसरे के फर्स्ट पार्ट का यानी कि क्वेश्चन नंबर हमारा यहाँ पर आप देखेंगे तो थर्ड है। तीसरे के पहले में देखिए क्या क्वेश्चन पूछा है, ध्यान से समझिए। तीसरे के पहले में इस तरह से एक दे रखा है काव्यांश, इसको पढ़ना है और देन आपको उत्तर देना है, ठीक है। तो काव्यांश आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए, हम डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर्स की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि उपयुक्त काव्यांश कहाँ से लिया गया है? तो आंसर है नागमती वियोग खंड बारह मासा वाला जो चैप्टर है आपका उसके अंदर से लिया गया, ठीक है। अगला है क्वेश्चन हमारा, जरे विरह ज्यों दीपक बाती में कौन सा अलंकार है? तो वो उत्प्रेक्षा अलंकार है, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह काव्यांश किस छंद में रचित है? तो दोहा चौपाई छंद जो है इसके अंदर यह काव्यांश रचा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागमती की विरह की अग्नि में जलकर क्या बनती जा रही है? नागमती जो है वो विरह की अग्नि में, यानी दूरी है उसके अपने पति से या उसके प्रेमी से, तो उसके जो एक तरह से अग्नि होता है उसमें जलकर वो क्या बनती जा रही है? तो राख बनती जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि नागमती के पति का क्या नाम है? तो रत्न सेन जो है नागमती के पति का नाम है, हस्बैंड का नाम, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि प्रस्तुत काव्यांश आपकी किस पाठ्य पुस्तक से ली गई है? तो अंतरा वाली जो बुक है उससे लिया गया। अब हम लोग आ गए हैं क्वेश्चन नंबर तीसरे के जो दूसरा भाग है, यानी दूसरे में, इस तरह से समझिए आप, क्वेश्चन नंबर आपका तीसरा है, उसका दूसरा क्वेश्चन है, ठीक है, तीसरे का दूसरा, ठीक है। तो तीसरे का दूसरा बोले तो तीसरे का ब, निम्नलिखित गद्यांश को आपको पढ़ना है और उत्तर आपको देना है बच्चों। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से दिया हुआ है, इसको आप आप पढ़ लीजिए ध्यान से, ताकि जो भी मैं क्वेश्चंस डिस्कस करूं, आंसर डिस्कस करूं, आपको समझ में आए। तो वीडियो को पॉज करके आप पढ़ भी सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसी से संबंधित पहला क्वेश्चन लिया गया है कि प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से अवतरित है? तो प्रेम घन की छाया स्मृति वाला पाठ जो है ना, उससे ये गद्यांश लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यह पाठ किस विद्या में रचित है? तो संस्मरण जो है उस विद्या में ये पाठ रचित है। अगला क्वेश्चन है कि प्रस्तुत पंक्तियों में मैं शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो रामचंद्र शुक्ल जी के लिए मैं शब्द प्रयुक्त हुआ है, ये प्रयोग में लाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके प्रति लेखक के मन में एक मधुर भावना का संचार था? तो भारतेंदु हरिचंद्र के प्रति था, ठीक है, इस तरह से लिख सकते हैं आप। अगला क्वेश्चन है हमारा कि चिंता कर्षण सॉरी कर्षक का अर्थ बताइए। तो मन को आकर्षित करने वाला जो होता है वो चिंता कर्षक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म जो है सो कि कब हुआ था? तो अठारह सौ चौरासी में हुआ था, अक्टूबर अठारह सौ चौरासी में। अब हम लोग आगे हैं चौथे क्वेश्चन में बताया गया निम्नलिखित प्रश्न जो है उसमें उचित विकल्प का चयन करना है, ठीक है, जो भी पूछा गया है। तो पहला है, चौथे का पहले क्वेश्चन में पूछा है कि जगधर के मन में कौन सा भाव जगा था? तो ईर्ष्या का, जलन का भाव जगा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि सुभागी रात भर कहाँ छिपी रही थी? तो मंदिर के पिछवाड़े अमरूद के बाग में सुभागी रात भर छिपी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विस्कोहर जो है वो किस गांव, मतलब किसका गांव है? तो लेखक विश्वनाथ त्रिपाठी का गांव है विस्कोहर जो है। अगला क्वेश्चन है कि लेखक विश्वनाथ को अपनी माँ के पेट का रंग कैसा लगता था? तो हल्दी मिलाकर बनाई बनाई पड़ी के रंग जैसा लगता था विस्कोहर जो है सो कि सॉरी विश्वनाथ जी को अपनी माँ का पेट, ठीक है, माँ के पेट का रंग। अगला क्वेश्चन है हमारा कि सूरदास किसमें विश्वास रखता था? तो क्षमा करने में विश्वास रखता था, ठीक है। तो इस तरह से हमारे एमसीक्यू वाले क्वेश्चन खत्म होते हैं। अब हम लोग आ गए हैं सेक्शन बी यानी कि खंड ब के अंदर, जिसके अंदर हमसे वर्णनात्मक प्रश्न पूछे जाएंगे, मतलब आपको लिख करके उत्तर देना है इनका, ठीक है। कार्यालय, hindi और रचनात्मक लेखन जैसे इसके अंदर क्वेश्चंस होंगे। चलिए एक एक करके देखते हैं। तो पांचवा क्वेश्चन है आपका ये, बेसिकली पांच नंबर के लिए आएगा ये। दिए गए तीन जो अप्रत्याशित विषय है उनमें से किसी एक विषय पे आपको लगभग 120 शब्दों में आपको क्या करना है, रचनात्मक लेख लिखना है। तो तीन आपको यहाँ पर टॉपिक दे दिया है, तीन में से किसी एक पर आप लिख सकते हैं। तीन टॉपिक जैसे कि पर्यावरण संरक्षण आज की आवश्यकता है, ऑनलाइन शॉपिंग का बढ़ता चलन, ठीक है, शॉपिंग जो है, और महानगरीय जीवन की चुनौतियां। तो इन तीनों में से किसी एक पर आप एक तरह से निबंध होता है ना, वैसे निबंध लिख दीजिए। जैसे कि मैंने आपको हिंट के लिए लिख करके भी पूरा समझा रखा है, जैसे कि मैंने थर्ड वाला लिया है महानगरीय जीवन की चुनौतियां। इसके अंदर क्या क्या चुनौतियां होती है, जैसे कि महानगर एक ऐसा जगह होता है जहां बड़े बड़े मतलब शहर होते हैं, इस तरह से फैक्ट्री, दफ्तर, स्कूल होते हैं, ठीक है, सुविधाएं बहुत होती हैं, काफी सारी चीजें आप अपने मन से बना बना करके जितना आप लिख सकते हैं उतना आप लिखिए, तो आपको नंबर इसके अंदर इजीली मिल जाएगा बच्चों, कोई दिक्कत नहीं होता है इसके अंदर, रचनात्मक लेखन के अंदर इजीली आपको नंबर मिल जाता है, ठीक है। हिंट के लिए आप पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ भी सकते हैं मैंने कैसे लिखा है, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा पांचवा क्वेश्चन। अब हम लोग आ गए हैं छठे क्वेश्चन में। छठा क्वेश्चन जो है कविता, कहानी, नाटक की रचना प्रक्रिया पर तीन क्वेश्चन आपसे पूछा है और इन तीनों जो है सो कि यहाँ पर तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। तो तीन में से कोई दो प्रश्न आपको करना है। तो पहला क्वेश्चन पूछा है कि कहानी के कौन कौन से प्रमुख तत्व है, किन्हीं दो का वर्णन आपको करना है। तो देखिए कहानी के तत्वों की अगर हम बात करें तो कथा वस्तु आप लिख सकते हैं, पात्र का चरित्र लिख सकते हैं, चरित्र चित्रण, वातावरण, संवाद या फिर कथोपकथन हो गया आपका, पकथन, इस तरह से भाषा शैली और उद्देश्य। तो छह बता दिया है, इनमें से आपको कोई भी जो है सो कि दो तीन तीन एक्सप्लेन कर देंगे, इजीली आपको नंबर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस प्रकार का नाटक गहरा और सशक्त सिद्ध होता है। तो जिस नाटक में असंतुष्टि होती है, छटपटाहट होती है, प्रतिरोध और अस्वीकार जैसे नकारात्मक गुण होते हैं, जितने अधिक होंगे ना वह नाटक उतना ही गहरा होगा और सशक्त होता जाएगा। आपने कोई भी वेब सीरीज या फिर मूवी देखा होगा तो उसका अगर आप पार्ट वन देखेंगे, ठीक है, पार्ट वन जैसे पुष्पा आई थी हमारी, या फिर केजीएफ का अभी चैप्टर टू आया था, है ना, चैप्टर टू आया था, तो बोला जा रहा है कि इसका चैप्टर थ्री भी आएगा। तो चैप्टर टू को इस तरह से छोड़ा गया है ना कि लोगों को छटपटाहट रहता है, असंतुष्टि रहता है कि कैसे मैं चैप्टर थ्री देखूं। तो उसी तरह से नाटक भी ऐसा होता है जिसको छटपटाहट पे छोड़ दिया जाए, एकदम ऐसा छोड़ा जाए कि भाई बंदा उसके बिना रह ना सके, तड़प हो, तो वही हमारा सशक्त और गहरा नाटक की श्रेणी में आता है बच्चों, ठीक है। तो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन है हमारा तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहे हैं यहाँ पर हमसे। तीसरा क्वेश्चन पूछ रहा है, ध्यान से देखिए कि कविता लेखन के संबंध में कौन से दो मत प्रचलित है। तो पहला है आपका कविता लेखन की कोई प्रणाली सिखाई या बताई नहीं जा सकती है। दूसरा है आपका प्रशिक्षण के द्वारा कविता लिखना सिखाया जा सकता है, ठीक है। तो इस तरह से दो है, इसको अगर आप अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे तो इजीली आपको नंबर मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका सातवां क्वेश्चन है, इसमें आपका उल्टा पिरामिड शैली फीचर और आलेख से संबंधित क्वेश्चन होगा। इसी पर आधारित जो है आपके प्रश्न दिए गए हैं, तो इनको करते हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है कि उल्टा पिरामिड शैली में समाचार को किस क्रम में लिखा जाता है। तो मैं आपको ऐसे ही समझा देता हूं। देखिए उल्टा पिरामिड शैली में कोई भी आप न्यूज़पेपर ले लीजिए या फिर टीवी जो आपका चल रहा होता है उसमें न्यूज जो चल रहा होता है, ठीक है, तो वो ले लीजिए। तो उसमें जो आपका न्यूज होता है यानी समाचार होता है ना, उसको उल्टा पिरामिड शैली में लिखते हैं, यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट को पहले लिखेंगे, फिर उससे कम इंपॉर्टेंट, फिर उससे कम इंपॉर्टेंट, फिर उससे कम इंपॉर्टेंट, इस तरह से। तो लास्ट में जाते जाते सबसे कम इंपॉर्टेंट न्यूज को छापा जाता है। इस तरह से उल्टा पिरामिड शैली में लिखा जाता है। न्यूज चैनलों में भी यही चीज फॉलो किया जाता है। जैसे कि आप एक अखबार पढ़ेंगे, ठीक है, मैं आपको और अच्छे से एग्जाम्पल दे देता हूँ। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप एक अखबार पढ़ते हैं, ठीक है, तो अखबार के जो पहला पेज होगा वहां पर सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज छपी हुई होगी। जैसे कि अभी पंद्रह अगस्त हमारा बीता है, ठीक है, स्वतंत्रता दिवस, तो उसके अंदर आप देखेंगे कि आ, क्या देखने को मिलेगा आपको, सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज देखने को मिलेगा कि हाँ स्वतंत्रता दिवस जो है मनाया गया, इस तरह से किया गया, ठीक है, और ये सारी चीजें यहाँ पर देखने को मिली थी, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है कि आ, मतलब पहले पेज पे सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज देखने को मिलेगी और सबसे लास्ट का जो पेज होगा आपका उस पर सबसे कम इंपॉर्टेंट न्यूज देखने को मिलेगी। तो पहले पेज पे इंपॉर्टेंट, फिर उससे कम इंपॉर्टेंट, फिर उससे कम इंपॉर्टेंट, तो इस तरह से समाचार लेखन जो है सो कि लिखा जाता है, मतलब समाचारों को लिखा जाता है उल्टा पिरामिड शैली के अंदर और चीजें वहां पर दिखी होती हैं। तो यही उल्टा पिरामिड शैली होता है, न्यूज भी इसी चीज में आपका इसी तरह से चलता है कोई भी न्यूज, ठीक है। तो I hope कि आपको समझ में आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमसे, दूसरा जो क्वेश्चन है वो ये पूछ रहा है कि फीचर की भाषा किस प्रकार की होती है, ठीक है। तो जो फीचर होता है उसकी भाषा के बारे में आपको बात करना है। तो देखिए फीचर की भाषा में समाचारों की जो है कि सपाट बयानी नहीं चलती, ठीक है, लेकिन इसका अर्थ जो होता है यह नहीं है कि फीचर की भाषा शैली को अलंकारित और दुरूह बना दिया जाए, ठीक है। तो आसान होता है, मतलब सरल सहज भाषा शैली में फीचर को लिखा जाता है, ठीक है, और सपाट इस तरह से नहीं चलती। तो काफी सारी चीजें बताई गई, मैं डायरेक्टली आपको समझा ही देता हूँ। फीचर की जो भाषा होती है ना वो सरल सहज और क्या लीजिए सुस्पष्ट होती है, वही आपकी फीचर की भाषा होती है। और किस प्रकार की होती है बाकी चीजें यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आठवां क्वेश्चन है। तो जो आठवां क्वेश्चन है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे काव्य खंड पर आधारित है। इसमें से तीन प्रश्न में से किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर आपको करने हैं, दो नंबर का आपका ये एक क्वेश्चन रहेगा। तो पहला क्वेश्चन है कि देवसेना की हार या निराशा के क्या कारण है, तो उसका उत्तर आप लिखेंगे असफल प्रेम की पीड़ा, दूसरा है आशाओं व आकांक्षाओं का पूरा ना हो पाना, तीसरा है जीवन में निरंतर दुख, संघर्षों एवं अकेलापन का भार। तो इस तरह से आप लिखेंगे कि देवसेना की हार का ये आ, कारण रहा है, निराशा का, हार का या निराशा का आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि कार्नेलिया का गीत कविता में कवि ने जो है कि भारत भूमि के प्राकृतिक सौंदर्य को किस प्रकार व्यक्त किया है। तो देखिए भारत भूमि पर पड़ने वाली सूर्य की प्रथम किरणें जो है अपनी लालिमा से संपूर्ण प्रकृति को आलोकित कर देती है, ठीक है। तो इस तरह से एक्सप्लेन किया है कार्नेलिया का गीत कविता आप पढ़ेंगे तो उसके अंदर कवि ने भारत की भूमि का प्राकृतिक सौंदर्य बताया है। इस तरह से सूर्य की किरणों का वृक्षों की शाखाओं से छनकर पुष्पों पर पड़ना, शीतल पवन के साथ आकाश में उड़ते पक्षी तथा समुद्र में उठती लहरें, उष्मा रूही पनहारिन का स्वर्णिम कलश में सुनहरी आभा के रूप में उमंगों और उत्साहों का बिखेर देना। तो इस तरह से एक्सप्लेनेशन किया है कार्नेलिया का गीत कविता में कवि ने भारत की भूमि के प्राकृतिक सौंदर्य का, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवसेना का गीत में कवि ने आशा को बावली क्यों कहा है? तो देखिए निम्न कारणों की वजह से कहा है। पहला है मनुष्य का आशा के भरोसे जीना और स्वप्न देखना, इसलिए भी बावली का है। दूसरा है आशा की डोर पकड़कर मोहक सपने बुनना और लक्ष्य को पाने के लिए पागल की तरह उसके पीछे दौड़ दौड़ना और वर्तमान के यथार्थ में भ्रम की अवस्था में चले जाना, और कविता के संदर्भ में देवसेना की यही स्थिति है, ठीक है। तो इस तरह से एक्सप्लेन आप कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नौवां क्वेश्चन, इसके अंदर आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से लाइन दे दिया आपको कि मुझ भाग्यहीन dash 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 कर आ, करता मैं तेरा तर्पण, ठीक है। तो इस तरह से आपका लाइन दे दिया और इसकी सप्रसंग व्याख्या आपको करनी है। तो इस तरह से आप कर सकते हैं, जैसे कि संदर्भ में आप लिखेंगे कि जो कवि है वो इसके सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी है, जो ये कविता है जहां से ये पंक्तियां ली गई है वो सरोज स्मृति है। प्रसंग के अंदर बताएंगे कि इस गीत में कवि ने अपनी पुत्री सरोज के आकस्मिक निधन पर अपनी ममता यानी कि एक तरह से पीड़ा को, दर्द को, वेदना व्यक्त की है, ठीक है। किस तरह से उसका आ, कह सकते हैं प्रॉब्लम था उसको यहाँ पर एक्सप्लेन किया है, ठीक है। तो अब व्याख्या में आप पूरा एक्सप्लेनेशन दे देंगे किस तरह से चीजें हुई हैं, सारा चीज एक्सप्लेन आप कर देंगे। एक्सप्लेनेशन आप यहाँ पर पढ़ लीजिए, मैं आपको एक मोटा मोटा हिंट देते चल रहा हूँ कि आपको सप्रसंग व्याख्या कैसे करनी है, ठीक है। वैसे तो मैंने फुल एक्सप्लेनेशन दे दिया आपको कि कैसे आंसर आपको लिखना था, इसी तरह से आंसर लिखना होता है यहाँ पर, ठीक है। तो आप देख भी सकते हैं। आगे चलते हैं, इसमें आपको काव्य विशेषताएं भी लिखनी होती हैं, जैसे कि इस शोक इस शोक गीत में कवि का सम समस्त दैन्य भाव मुखरित हो उठा है और उसके जीवन की संपूर्ण वेदना को अभिव्यक्ति प्राप्त हुई है, ठीक है। और यहाँ पर मुक्ति छंद है और बाकी यहाँ पर खड़ी बोली है, तो यहाँ पर इस तरह से आप लिख सकते हैं। भाव सौंदर्य भी आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करना होगा। शिल्प सौंदर्य में आप लिख सकते हैं भाषा, जो भाषा हो गया, शैली हो गया, छंद जो है हमारा मुक्ति छंद है, ठीक है। तो इस तरह से आपको यहाँ पर सप्रसंग व्याख्या करनी है बच्चों। अब हम लोग आ गए हैं दसवें क्वेश्चन में। दसवें क्वेश्चन में आपका गद्य खंड पर आधारित तीन प्रश्नों में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर आपको देना है। एक क्वेश्चन आपका दो नंबर का है, दो क्वेश्चन करेंगे आपको चार नंबर मिल जाएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन है कि बड़ी बहुरिया का संवाद हरगोविंद क्यों नहीं सुना सका, उसके मन में कौन सा अंतर्द्वंद चल रहा था, मतलब कौन सी चीजें चल रही थी उसके मन में। तो आप इस तरह से लिखेंगे कि बड़ी बहुरिया की पीड़ा से हरगोविंद का जी भरा, मतलब जी भारी होने लगा था, इसलिए वो संवाद नहीं सुना सका। अगला है, गांव की लक्ष्मी का छोड़कर चले जाने का विचार बड़ी बहुरिया के प्रति दायित्व बोध का भाव गांव की प्रतिष्ठा की चिंता, ठीक है, मतलब उसको गांव की प्रतिष्ठा की भी चिंता थी कि वो ये संवाद सुनाए या ना सुनाए, इसको लेकर के कि गांव की जो इज्जत है वो जा सकती है, इस तरह से वो नहीं सुना पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बालक बच गया पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए कि बालक की प्रवृत्तियों का गल जो सॉरी गला किस प्रकार घोटा जा रहा है। तो आप लिखेंगे कि बालक का जो है सो कि पीला मुंह, सफेद आंखें, दृष्टि का भूमि से न उठना और उसकी आयु और क्षमता से अधिक कठिनाई वाले विषयों को रटवाया जा रहा है, मतलब उसके जितना कैपेसिटी है उससे ज्यादा उसको काम दिया जा रहा है। मन चाहा इनाम मांगने की बात पर मुख पर विलक्षण रंगों का परिवर्तन देखने को मिलता है। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं। दो नंबर का क्वेश्चन था बेसिकली। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि संवदिया डट कर खाता है और अफड़ कर सोता है, ऐसे क्या आशा है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका उत्तर इस तरह से लिखेंगे कि संवदिया द्वारा महत्वपूर्ण संवाद लाने पर घर के लोग द्वारा उसकी आवभगत होना, अच्छी तरह से खिला पिलाकर उसकी अतिथि सत्कार करना, यानी कि डट कर खाता है और अफड़ कर सोता है। यानी कि अगर कोई भी वो संवाद लेकर के आता है तो यहाँ पर लेके जाता है उसको अच्छे से खिलाते हैं, उसका आदर सत्कार करते हैं और लंबी थकाऊ यात्रा के कारण वो क्या करता है, भरपेट भोजन करने के बाद आराम से सो जाता है। तो यही आप, आपका क्वेश्चन पूछता है कि संवादिया डटकर खाता है और अफड़ कर सोता है। जहां संवाद लेके जाएगा वो लोग उसको खाना वाना खिलाएंगे और उसके बाद खाना खाने के बाद उसको नींद आ जाता है क्योंकि वो लंबी यात्रा करके आया होता है। तो इसीलिए इस तरह से आपको आंसर लिखना है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ग्यारहवां क्वेश्चन, सप्रसंग व्याख्या करनी है आपको। तो यहाँ पर आपको लाइन दे दिया है कि बड़े भैया के मरते ही जैसे सब डैश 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 बेचारी पर बहुरिया, तो इसकी सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो इसके संदर्भ में आप लिखेंगे कि पाठ जो है संवदिया है आपका, लेखक इसके है फणीश्वर नाथ रेणु जी। प्रसंग में लिखेंगे कि इस पंक्तियों के माध्यम से लेखक ने बड़ी बहुरिया की आर्थिक स्थिति खराब होने का कारण पति की मृत्यु के पश्चात उसके भाई में परस्पर गृह कलेश को बताया है। ठीक है, उसके भाई में कैसे कलेश रहा था, उसके पति की मृत्यु हो गई थी। तो इस तरह से जो लेखक है उसने एक्सप्लेन किया है। अब इसकी व्याख्या आप इस तरह से लिख सकते हैं कि बड़ी बहुरिया के पति की मौत के बाद घर की रौनक ही चली गई, परिवार बिखर सा गया क्योंकि सारी संपत्ति का बंटवारा हो गया, सभी भाइयों ने आपस में जो है सो कि इसको बांट लिया और गांव छोड़कर चले गए। ठीक है, और जो है सो कि बड़ी बहुरिया के पास मायके जाने के अतिरिक्त कोई भी स्थान नहीं बचा कि वो जाए कहाँ, तो उसको मायके जाना पड़ा। बड़े भैया की मृत्यु के पश्चात घर का जो हाल हुआ वह बहुत ही कष्टदायक था, वह केवल एक बेचारी बनकर रह गई, उसकी भावनाओं की आ, मतलब किसी ने कदर नहीं की थी। तो इस तरह से आप व्याख्या कर सकते हैं। विशेष में आप भाषा लिख सकते हैं, भाषा जो थी वो लोक जीवन से जुड़ी आंचलिक भाषा का प्रयोग किया गया है, शब्दावली जो है आंचलिक शब्दों का प्रयोग किया गया है, मुहावरा जो है खेल खत्म हो जाना और दावा करना, लील लीला करना, इस तरह से लो लोकोक्त या कह लीजिए मुहावरा जो है इस्तेमाल किया गया है। शब्द शक्ति अभिधा शब्द जो है हमारा शक्ति है, शैली जो है भावनात्मक और प्रवाहपूर्ण है, इस तरह से इस्तेमाल किया गया है। आई होप कि वो क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर बारहवां देख लेते हैं बच्चों। बारहवां क्वेश्चन पूछ रहा है, तो हम तो सौ लाख बार बनाएंगे, इस कथन के संदर्भ में सूरदास के चरित्र की विवेचना कीजिए। ठीक है, तो देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये पेपर में आ जाता है, ध्यान से समझिए इसका आंसर आपको कैसा लिखना है। सूरदास का इस वाक्य से एक सशक्त चरित्र उभर कर आता है जिसमें कई विशेषताएं देखने को मिलती है। सूरदास का एक ये विशेषता है कि वो हार ना मानने की प्रवृत्ति रखता है। सूरदास जीवन की विषम तथा प्रतिकूल परिस्थितियों में भी हार नहीं मानता है, पुनः परिश्रम करने को तैयार रहता है हमेशा, कि उसको हमेशा जो है सो कि कोई भी काम दोबारा करने के लिए रेडी रहता है। ठीक है, कर्मशील और मेहनती उसका एक तरह से चरित्र देखने को मिलता है। सूरदास एक मेहनती व्यक्ति था, अंधा होने पर भी उसने इतने पैसा जमा किया कि आगे भी मेहनत करने से नहीं कतराता, मतलब काफी पैसा इकट्ठा किया उसने और काफी मेहनती व्यक्ति था, कर्म करने में बिलीव रखता था। ठीक है, अगला है हमारा प्रतिशोध की भावना से मुक्ति रखता था, मतलब वो बदला लेने की भावना नहीं रखता था। सूरदास किसी से भी प्रतिशोध यानी बदला लेने की भावना नहीं रखता था। भैरव के विषय में पता चलने पर भी उस वह उसे नुकसान पहुंचाने की नहीं सोचता है। ठीक है, तो इस तरह से आप लिख देंगे। तीन नंबर का एक क्वेश्चन था। इसी क्वेश्चन के अंदर आपको एक अथवा देखने को मिल जाएगा, एक चॉइस देखने को मिल जाएगा कि अगर आपको ऊपर वाला क्वेश्चन नहीं आता है तो आप ये नीचे वाला क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। इसके अथवा में देखिए क्या क्वेश्चन पूछ रहा है बच्चों। इसके अथवा में पूछा है क्वेश्चन कि लेखक ने किन आधारों पर अप, माँ अपनी माँ की तुलना बत्तख से की है। तो देखिए लेखक ने, ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन को, कई बार आ रखा है ये कि लेखक ने बत्तख और माँ की तुलना जो है सो कि मानव शिशु माँ की तुलना करते हुए कई पक्ष सामने रखे हैं। लेखक को दोनों में कई समानताएं दिखती है, यानी कि जैसे एक आ, मतलब एक मानव की माँ होती है, जैसे हम लोगों की माएँ हैं, उसी तरह से बत्तख जो माएँ होती है ना, उस तरह से इन दोनों को मिक्स करके तुलना की है। अब देखिए कैसे तुलना की है। खतरों से बचाव, जिस प्रकार बत्तख अपने पंखों को फैलाकर अंडों को दुनिया की नजरों से बचाकर रखता है, उसी प्रकार मानव यानी कि हम लोगों की माएँ भी जो होती हैं अपने बच्चों की ढाल बनकर उन्हें पूरी दुनिया की खतरों से बचाए रखती हैं। ठीक है, जाहिर सी बात है। अगला है सतर्कता और कोमलता से देखरेख। जैसे बत्तख जो होता है, बत्तख की जो माएँ होती हैं अपनी पैनी चोंच से सतर्कता बरतते हुए कोमल से अंडों को अपने पंखों के नीचे या कह लीजिए अंदर छुपा कर रखती है। उसी प्रकार जो हमारी माँ होती है यानी मानव लोगों की माँ होती है, बच्चों को डांटती है, मारती है समय समय पर और ये ध्यान रखती है कि शिशु को किसी भी प्रकार का नुकसान ना पहुंचे। नेक्स्ट है आपका पॉइंट कि आने वाले खतरे को भांपना। बत्तख की माँ निगाह सदैव जो है कौवे की ताक पर रहती है, यानी कि जो बत्तख की माँ की जो है सो कि निगाहें होती है ना, वो कौवे के ऊपर होती है, क्योंकि कौवा आकर के उनकी जो है सो कि क्या करता है, उनके अंडों को खाने का प्रयास करता है, तोड़ने का प्रयास करता है। उसी प्रकार से मानव की जो माँ होती है अपने बच्चों पर आने वाले संभावित खतरे को भांप लेती है, ठीक है। तो इस तरह से जो, जो लेखक है उसने माँ की तुलना मतलब अपनी माँ की तुलना बत्तख से की है, ठीक है। तो इस तरह से आप आंसर लिख सकते हैं बच्चों। तो यही था आपका hindi इलेक्टिव का आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा बच्चों, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।
पेपर बच्चों।
जितना ज्यादा आप वीडियो को लाइक करते हैं उतना ज्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। अगर आप चैनल पर नए आ गए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल कलर का बटन दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बगल में आपको बेल का आइकन देखने को मिलेगा इस तरह का, उसको प्रेस करके आपको क्या करना है, ऑल पे क्लिक करना है, जिससे जो भी हम वीडियोस डालेंगे आपके लिए इसी तरह के इंपॉर्टेंट सैंपल पेपर्स की, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। और जो नए बच्चे हैं जिन्होंने पहले की वीडियोस नहीं देखी, मैंने आपको बताना मतलब मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैंने पॉलिटिकल साइंस का हो गया आपका, हिस्ट्री का हो गया, ठीक है, और जियोग्राफी का हो गया, इन सभी सब्जेक्ट्स का वीडियो ऑलरेडी डाल रखा है sample paper का। तो अगर आपने उनका वीडियो नहीं देखा है तो अभी जाइए देखिए, आप जैसे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स खोलेंगे वहां पर आपको शो कर जाएगा। साथ ही साथ चैनल के प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में भी जाकर के आप देख सकते हैं, और जो है सो वीडियो वाला जो सेक्शन होता है चैनल पे, वीडियोस वाला सेक्शन, वहां पर भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो बस आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।